नमस्कार, स्वागत है आपका chunav aaj tak पर। मैं हूं रवीश पाल सिंह। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan ने जहां एक तरफ लाडली बहना योजना में कई बड़ी घोषणाएं करके मध्य प्रदेश की आधी आबादी यानी अड़तालीस फीसदी महिला वोट बैंक को अपने पाले में, भारतीय जनता पार्टी के पाले में करने की कोशिश की है, तो वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस भी चुप नहीं है। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने भी आज 11 वचन जनता के सामने रखे हैं। इसके जरिए एक तरीके से अगर देखा जाए तो कांग्रेस मिडिल क्लास महिलाओं और किसानों पर पूरी तरीके से ध्यान केंद्रित करते हुए उनका वोट बैंक साधने में लग गई है। दरअसल चुनाव में आचार संहिता लगने के लिए अगर देखा जाए तो कुल मिलाकर के तीस से चालीस या पैंतालीस दिन करीब बचे हुए हैं, लेकिन इससे ठीक पहले रविवार को सुबह सुबह कमलनाथ ने ट्वीट करते हुए 11 वचन जनता के सामने रखे हैं। उन्होंने कहा है कि महिलाओं को, यदि कांग्रेस की सरकार आती है तो महिलाओं को करीब पंद्रह सौ रुपये महीने दिए जाएंगे, पाँच सौ रुपये में गैस सिलेंडर मिलेगा, 100 यूनिट तक की बिजली जो है वो माफ होगी और इसके ऊपर की जो बिजली अगर वो जलाते हैं तो 200 यूनिट तक की बिजली को आधा कर दिया जाएगा, यानी बिजली के बिलों में भी अगर देखा जाए तो कमी आएगी, ये वादा किया है कमलनाथ ने। इसके अलावा आपको बता दें कि कर्मचारियों को पुरानी पेंशन योजना का लाभ मिलेगा, उनको 5 हॉर्स पावर तक की मोटर का जो बिजली का बिल है वो माफ कर दिया जाएगा, जो कमलनाथ पहले भी बता चुके हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की थी। सत्ताईस फीसदी ओबीसी आरक्षण का लाभ दिया जाएगा, 12 घंटे सिंचाई के लिए बिजली सुनिश्चित की जाएगी, जातिगत जनगणना जो है वो कराई जाएगी, किसान आंदोलन के तहत जो मुकदमे दर्ज किए गए थे किसानों पर वो वापस होंगे और सिंचाई के पुराने बिजली बिल जो है वो माफ माफ किए जाएंगे। ये तमाम घोषणाएं कमलनाथ पहले भी कर चुके हैं, लेकिन चुनाव में आचार संहिता लगने से करीब एक या डेढ़ महीने पहले ये एक बार फिर से उन्होंने जनता को याद दिलाया है कि कांग्रेस की सरकार यदि आती है तो उनको क्या फायदा होगा। अब इन 11 वचनों को देखें अगर तो ये साफ तौर पर दिख रहे हैं कि कमलनाथ जो है या फिर कांग्रेस जो है वो महिलाओं को भी साधने में लगी है, क्योंकि महिला सम्मान योजना भी इसमें है, नारी सम्मान योजना। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो वो मिडिल क्लास को साधने के लिए पुरानी पेंशन योजना का लाभ दे रही है, बिजली बिलों को माफ करने की बातें हो रही हैं, किसानों से जुड़े हुए मसलों पर भी कांग्रेस का ध्यान है, तो इसके जरिए वो किसानों को भी साधना चाहती है। आपको याद होगा किसान कर्ज माफी जो है 2018 के विधानसभा चुनाव में एक तरीके से कांग्रेस के लिए बड़ा वरदान साबित हुआ था और कांग्रेस का 15 सालों का जो सत्ता का वनवास है मध्य प्रदेश में वो खत्म हो गया था। अब अगर देखा जाए तो किस तरीके से कमलनाथ जो है इसके जरिए एक बड़े वोट बैंक को अपने पाले में करना चाहते हैं, ये इसलिए बता रहे हैं क्योंकि कांग्रेस का ये जो 11 वचन है, क्योंकि इससे पहले 5 वचन जारी हुए थे जिसमें नारी सम्मान योजना थी, लेकिन इसके अलावा अगर देखा जाए तो इन 11 वचनों के जरिए मध्य प्रदेश में कमलनाथ और कांग्रेस उन, उन बड़े तबके को अपने पा-, पाले में करने की कोशिश में लगे हुए हैं, जिस पर एक तरीके से देखा जाए तो अभी भारतीय जनता पार्टी का कब्जा है, किसानों को अगर छोड़ दे तो। महिला वोट बैंक पे आधार पर अगर देखा जाए तो पिछले 2 चुनावों के अगर हम परसेंटेज देखें, वोटिंग परसेंटेज देखें, तो वो भारतीय जनता पार्टी के पाले में जाते हुए दिखे हैं। जिन सीटों पे महिला वोटिंग ज़्यादा हुई है वहां पे भाजपा को जीत मिली है और इसका एक ब-, बड़ा व-, वजह जो है वो माना गया है मध्य प्रदेश में महिलाओं को लेकर के भारतीय जनता पार्टी की सरकार जो योजनाएं चलाती है कहीं ना कहीं उसका फायदा भाजपा को वोटिंग परसेंटेज के हिसाब से भी मिलता रहा है।
मिडिल क्लास को अगर देखा जाए तो मिडिल क्लास बहु खासतौर से जो शहरी क्षेत्र में है वो शहरी वोटर कांग्रेस को छोड़ भारतीय जनता पार्टी का वोटर माना जाता है। हालांकि नगरीय निकाय चुनाव में अगर देखा जाए तो काफ़ी हद तक जो ये वोटर है शहरी क्षेत्र में रहने वाला वो भाजपा से छिटका है और कांग्रेस को वोट मिला है। इसलिए कई शहरों में अगर देखा जाए तो कांग्रेस अपना मेयर बनाने में कामयाब रही है। कांग्रेस ने कई निगमों पर कब्जा किया है। पिछले साल जो नगरीय निकाय चुनाव हुए थे उसको आधार बनाया जाए तो जाहिर सी बात है भारतीय जनता पार्टी हो या कांग्रेस हो, वो अपने इस वोट बैंक को पकड़े रहना चाहते हैं, अपने वोट बैंक को इस वोट बैंक को अपने पाले में करना चाहते हैं। इसलिए तमाम तरह की योजनाओं और घोषणाएं जो है वो फिलहाल हो रही हैं। लेकिन इस बीच में कमलनाथ ने ये ट्वीट करके 11 वचन जो जनता के सामने रखे हैं, उसने एक बार फिर से साफ कर दिया है कि किस तरीके से कांग्रेस जो है महिलाओं को, मिडिल क्लास को और किसानों को इस चुनाव में भी अपने पाले में करने के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ रही है।